जिनको माइग्रेन है, कितना भी पुराना माइग्रेन हो, उसके लिए यह बहुत ही चमत्कारिक प्रयोग है। यदि माइग्रेन में आपको राइट साइड में दर्द होता हो तो लेफ्ट साइड में इसकी चार चार बूंदें रस डाल दीजिए, और यदि बाईं तरफ होता हो तो दाईं नाक में डालिए, और दाईं तरफ होता हो तो बाईं नाक में डालिए। इतना ही ध्यान रखना है, सिर्फ एक नाक में चार पांच बूंद रस टपकाना है और माइग्रेन से हमेशा के लिए आपको मिलेगी मुक्ति। बहुत ही गुणकारी है माइग्रेन के लिए इस अगस्त के पत्तियों का स्वरस। और जिनको सर्दी की परेशानी है, सर्दी है, एलर्जी है, साइनोसाइटिस है, उन सब परेशानियों में इसका रस निकाल करके, अगस्त के पत्तियों का रस निकाल करके, निचोड़ करके चार चार बूंद आप दोनों ही नासिका में डालें। दोनों नाक में चार चार बूंद रस सुबह खाली पेट टपकाएं। इससे थोड़ी सी नाक में लगती है, परंतु आप देखेंगे अंदर का जो कफ है, बलगम है, वो सब निकल जाएगा और साइनस से और जो एलर्जिक प्रॉब्लम है आपको, उससे हमेशा के लिए मिलेगी मुक्ति। तो यह बहुत ही गुणकारी है साइनस के लिए, एलर्जिक प्रॉब्लम के लिए और आपके किसी भी तरह के माइग्रेन, सिर दर्द के लिए और आँखों की परेशानी के लिए, और जैसा कि मैंने कहा लिकोरिया के लिए, योनि के समस्त रोगों के लिए, और जिनको बहुत ही ज़्यादा शारीरिक क्षीणता है, धातु दुर्बलता है, उन सब के लिए। और इसका जो बहुत ही लाभकारी जो प्रयोग है वह है किसी को कब्ज़ की शिकायत है, कब्ज़ में भी यह बहुत ही लाभकारी है। तो इसको आप थोड़े से इन फूलों को उबाल करके, इन पत्तियों को उबाल करके पाँच दस ग्राम की मात्रा में यदि आप लेते हैं तो इससे आपका जो कब्ज़ है वह हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। ये बहुत ही अच्छा प्रयोग है अगस्त के इस पौधे का। और एक बहुत ही बहुत अच्छा, और मैं यूँ कहूँ कि संतों के द्वारा अनुभूत और बहुत ही गोपनीय प्रयोग है अल्सरेटिव कोलाइटिस के लिए, आंतों के घाव के लिए, सूजन के लिए, अंदर के इन्फेक्शन के लिए। तो आपको क्या करना है कि आपको इनके पत्तियों को और इसके फूलों को लेकर के आपको रखना है। यदि तो आपको ताज़ा मिल जाए तो इसको कूट करके रस निकाल लीजिए, फूलों को और पत्तियों को। यदि फूलों का सीज़न नहीं है, क्योंकि यह सीजनल है, अभी सर्दी शुरू होने पर ही इसमें फूल आते हैं, सर्दी बढ़ जाएगी तो इन फूलों में फल बन जाएंगे, लंबी लंबी फलियां आएंगी। तो सीज़न में नहीं है आप, तो आपको करना है पत्तियों का सेवन। यदि फूल और पत्तियां मिल जाए तो बहुत ही गुणकारी है।
इसको कूट करके रस निकाल लीजिए। तीन चार चम्मच रस सुबह शाम दोनों टाइम सेवन कीजिए खाली पेट में। सावधानी ये रखें, अगस्त फूल के पत्तियों के रस को सेवन करने से एक घंटे बाद तक आपको कुछ भी नहीं लेना है, जिससे इसका असर पूरी तरह से आपकी आंतों को, पेट को हो। और तली हुई चीज़ें, मिर्च मसाले या ज़्यादा गरिष्ठ आहार आपको नहीं लेना है। कितनी भी भयानक अल्सर की शिकायत हो, अल्सरेटिव कोलाइटिस की शिकायत हो, या आपको ब्लीडिंग भी होती हो, रक्तस्राव भी होता हो, तो इससे हो जाएगा ठीक। यह पाइल्स में भी काम करता है, पेट को भी साफ़ करता है और आपके अंदर की इन्फेक्शन और भयानक बीमारियों को भी यह बचाता है। यह बहुत ही गुणकारी प्रयोग है।